आज का जो पहला टॉपिक है ना दोस्तों, ये है Digital Rupee. <clears throat> डिजिटल रुपया, और ये भारत सरकार ने लॉन्च कर दिया है, ठीक है। आरबीआई नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से, ठीक है, इसको क्या करेगी दोस्तों, स्टार्ट करेगी। मतलब अभी तक अगर हम देखें दोस्तों तो क्रिप्टो करेंसी को लेके ना एक बवाल मचा हुआ है। क्रिप्टो करेंसी की मैं बात करता हूं, जैसे बिटकॉइन, ठीक है, उसके अलावा लिथियम, इथीरियम, बहुत सारी प्राइवेट ऑन जो है आपकी क्रिप्टो करेंसी मार्केट के अंदर है। ये सारी की सारी क्रिप्टो करेंसी किसी भी सरकार के द्वारा रेगुलेटेड नहीं है और ना ही इनके पीछे किसी भी प्रकार की फियाट करेंसी है, किसी भी प्रकार का ये लीगल टेंडर नहीं थी। तो इन सारी करेंसीज को अगर हम देखें तो उनसे कुछ इश्यूज थे, जैसे security, money laundering, terror financing, security related issues. तो उन सब मुद्दों पे देश के अंदर में बहुत दिनों से उन पे बातचीत चल रही थी। अब उसी बातचीत को दोस्तों आगे बढ़ाते हुए सरकार ने सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से ध्यान रखते हुए सरकार ने लोगों को एक इन्वेस्टमेंट के नए एवेन्यू, एक नए अपॉर्चुनिटी देते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस बार बजट में निर्मला Sitharaman ने अनाउंस किया है कि भाई आरबीआई जो है अगले फाइनेंशियल ईयर से एक डिजिटल करेंसी जो सर भारत सरकार के द्वारा बैक्ड होगी, भारत सरकार के द्वारा जिसको जारी किया जाएगा, जो भारत में एक लीगल टेंडर माना जाएगा। लीगल टेंडर का मतलब है कि अगर ये डिजिटल करेंसी किसी के पास होगी तो आरबीआई की जिम्मेदारी होगी उसको सेटल करना। जैसे हमारे पास नोट होता है, that is a legal tender, तो वो लीगल टेंडर जो होता है वो भारत सरकार की जिम्मेदारी होती है कि उसको क्या करे दोस्तों, उसको उस पर जो लिखा है, जैसे हंड्रेड रुपीज लिखा है तो उसको पूरा करे, इसीलिए वो नोट चलता है। नहीं तो मैं भी लिख दूं कल को हंड्रेड रुपीज, तो मेरे नाम से एक पिक्चर नहीं देखी वैसे वो जेल में आदमी बैठा था, वो माचिस की तिल्ली से लिख देता है सौ रुपए, वो सौ रुपए का चल जाता है नोट। अपने पास खैर वो पावर नहीं है, लेकिन लीगल टेंडर का मतलब यही होता है कि अगर मैं लिख दूं तो फिर मतलब वो काम हो जाए, है ना। सरकार लिख के देती है, आरबीआई का गवर्नर के नोट पे साइन होते हैं, that is a legal tender, मतलब वो सौ रुपए की वैल्यू के बराबर का सामान उसको मिलना चाहिए। और ये भारत सरकार की तरफ से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो गवर्नर है वो उस बात को क्या करता है, बात कहता है। तो ये होता है लीगल टेंडर। तो अभी बोला ये गया है कि भैया आप प्राइवेट जो आपकी क्रिप्टो करेंसी, आपको क्रिप्टो करेंसी का बहुत शौक है, क्रिप्टो करेंसी जो है भारत के अंदर में बहुत पॉपुलर हो रही है, तो अगर आप वास्तविकता में क्रिप्टो करेंसी के अंदर में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ठीक है, हम खुद की करेंसी बना देते हैं। तो भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा आरबीआई बैक्ड एक लीगल टेंडर, ठीक है, को जारी किया जाएगा नेक्स्ट ईयर से, अगले वित्त वर्ष से, जिसका नाम दिया गया है दोस्तों Digital Rupee. ये डिजिटल रुपया जो है दोस्तों, अब हर कोई भी चीज आती है दोस्तों उसके एडवांटेज बहुत होंगे, भारत में आएगा तो इसके बहुत सारे एडवांटेज है, लेकिन साथ ही साथ में दोस्तों इससे संबंधित कुछ प्रॉब्लम भी है। एडवांटेज में अगर मैं बात करूं तो क्या, देखो, भारत सरकार के अंदर में बहुत सारी ऐसी सोशल सिक्योरिटी स्कीम जारी की गई है। आपको पता है, आपको बहुत सारी चीज़ों में सब्सिडी मिलती है, बहुत सारी चीज़ों में कईयों के मुआवजे आते हैं, पेंशन्स आती हैं, ठीक है। जैसे गैस सिलेंडर पे सब्सिडी आती थी, तो आप तो नाम नाम की आती है, आज कहीं कोई किसी को गैस सिलेंडर पे सब्सिडी तो मिलते मिलती नहीं है, मिलती है तो बहुत धन्य है आप लोग, ठीक है। पर मैं कह रहा हूँ कि सब्सिडी जो हमें आती है, जो हमें बेनिफिट्स मिलते हैं, सरकार हमें तक, हमारे तक सोशल सिक्योरिटी स्कीम के तहत पहुंचाती है। तो इस डिजिटल करेंसी से क्या होगा कि सरकार डायरेक्ट जिस पर, आप जैसे मान के चलो मेरे अकाउंट में सरकार ने पाँच सौ रुपये मेरे सिलेंडर के नाम के भेज दिए, सिलेंडर की सब्सिडी मिल गई, लेकिन उस पाँच सौ रुपये से मैं शराब पी जाऊं तो सरकार ने क्यों दिया मुझे कि मैं सिलेंडर खरीद सकूं भाई, लेकिन मैं उस पाँच सौ रुपये से क्या पी जाता हूँ, शराब पी जाता हूँ, सिलेंडर लेता नहीं, फिर मैं अपने घर में चूल्हे में वही लकड़ियाँ जलाता हूँ, तो घर के अंदर जो गृहिणी है, ठीक है, उसको प्रॉब्लम होती है। तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है, ये सब चीज़ें हैं। इन सब चीज़ों में हम क्या कर सकते हैं, अगर डिजिटल करेंसी है तो जो टारगेट, जो पर्पज़ है ना उसके लिए, ठीक है, हम ये डिजिटल करेंसी, तो अब उससे क्या होगा, अगर सरकार ये डिजिटल करेंसी अलॉट करती है तो फिर क्या होगा, इस डिजिटल करेंसी का आप गैस सिलेंडर के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। अगर ये बुक खरीदने के लिए ये पैसा सरकार ने दिया तो सिर्फ बुक ही खरीदी जाएगी। तो मतलब एक इस तरीके से। दूसरा क्या है, भारत में ना दोस्तों, भारत में अगर आप देखोगे तो करेंसी टू जीडीपी रेशियो बहुत ज़्यादा है। भारत के अंदर में बहुत ज़्यादा नकदी नोट की पाई जाती है, बहुत हैवीली कैश में बिलीव करते हैं हम, ठीक है। सबके घर में आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा मात्रा में आप लोगों ने कैश घर में दबा के रखा हुआ है। तो कैश में हम ना बहुत भरोसा करते हैं, ठीक है, और उस कैश को प्रिंट करना, उसको ट्रांसपोर्ट करना, इसका ना बहुत खर्चा पड़ता है। तो जब ये डिजिटल करेंसी आ जाएगी ना तो वो खर्चे का टेंशन खत्म हो जाएगा। आप कहोगे सर डिजिटल करेंसी से ऐसा कौन सा बड़ा फायदा हो जाएगा, आज भी तो बहुत सारे डिजिटल ट्रांजेक्शन के प्लेटफॉर्म है ना, पेटीएम, ठीक है, आपका अन्य अन्य अब बैंकों ने भी ऐप बना दी, फोन पे, गूगल पे। लेकिन प्यारे बच्चों, आपने कभी सुना है, देखा है, इस इन इन ऐप का इस्तेमाल करने के लिए आपको एक बैंक अकाउंट चाहिए होता है। तो यहाँ पे चीज़ों में समय लगता है। जैसे बैंक अकाउंट जो है वो डील करेगा किससे, पेटीएम से, ठीक है, या गूगल पे से। तो ये बीच का जो बिचौलियापन है ना, ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। सीधा जो इंटर बैंक ट्रांसफर है ना, जैसे मान के चलो एक बैंक में तो पेटीएम वालों का अकाउंट है और एक बैंक में आपका अकाउंट है, आपने पेटीएम से क्या की, पेमेंट की, तो पेटीएम से पेमेंट हुई है, आपके अकाउंट से कट के पैसा पेटीएम में जाएगा और पेटीएम से फिर उस बैंक में जाएगा जिससे पेटीएम का कनेक्शन है, पेटीएम का खाता है। तो वो जो बैंक है, दो इसमें इन्वॉल्व है, वो भी अपना चार्ज करते हैं, पेटीएम वाले अपना बीच में कमीशन रखते हैं। तो इसमें क्या होता है ना, बहुत लंबी चौड़ी प्रोसेस आ जाती है। तो ये इंट्रा बैंक ट्रांसफर ही बीच से खत्म हो जाएगा। डिजिटल करेंसी आ गई, आरबीआई का लीगल टेंडर है, मैं आपको दूंगा, आप मेरे से लेंगे, बीच के बैंक बैंक जो है बिचौलिए, जो इंट्रा बैंक ट्रांजेक्शन है वो क्या हो गया, खत्म। तो ट्रांजेक्शन और भी फास्ट हो जाएगा, रियल टाइम में ट्रांजेक्शन अपना हो पाएगा। मेरी बात समझ पाए?
तो ऐसे बहुत सारे फायदे हैं। दूसरे दोस्तों, बाहर देश से अगर मान के चलते हैं गल्फ कंट्रीज में तेल के खदानों में भारतीय लोग काम कर रहे हैं, वहां से वो पैसा कमा के भारत में भेजते हैं, रेमिटेंस जिसको हम बोलते हैं। तो वो रेमिटेंस क्या है, वहां पे मान के चलते हैं वो लोकल करेंसी में उनको पैसा मिलता है, ठीक है। या मान लो कोई अमेरिका में डॉलर कमा के वो भारत में भेजता है, तो भारत में डॉलर नहीं रुपी आता है, तो वो ट्रांजेक्शन होता है बैंकों के बीच में। क्या होता है दोस्तों, वो रेमिटेंस वहां से कन्वर्ट होके आता है, ठीक है। अब ये भी खत्म हो जाएगा अगर डिजिटल जो रुपी अगर होता है तो वो चीज़ भी नहीं रहेगी, फिर वो वाली प्रॉब्लम भी हमारी क्या हो जाती है दोस्तों, सॉल्व। तो बहुत सारे ऐसे एडवांटेज हैं, लेकिन हाँ सर कोई भी चीज़ होती है तो उसके कुछ ना कुछ नेगेटिव भी होते हैं। ये सारी चीज़ें टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, तो क्या आपको नहीं लगता कई बार किसी दिन हैक हो गया सिस्टम, ठीक है, तो सारा पैसा उड़ जाएगा आपका? हाँ ऐसा हो सकता है, लेकिन सिस्टम हैक हो गया तो ये चाइना वाले हैक करके सारा पैसा आपका ले जाएंगे, ठीक है। तो ये एक साइबर सिक्योरिटी का थ्रेट तो है, प्राइवेसी को भी खतरा है, क्योंकि देखो जब आप ऐसे इस प्रकार की मनी रखोगे, बैंक में खाता खुलवाते हो तो आपकी बेसिक इंफॉर्मेशन जाती है। इसी प्रकार जब ऐसी डिजिटल करेंसी आप रखोगे तो कुछ बेसिक जानकारी आपको देनी पड़ेगी, तो वो एक प्रॉब्लम। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है, भारत एक ऐसा देश है दोस्तों, इसमें अभी भी लोग एजुकेट नहीं है, एजुकेटेड नहीं है, और एजुकेशन है भी तो डिजिटल जो लिटरेसी है, फाइनेंशियल लिटरेसी है वो नहीं है। मतलब उनको अभी, मेरे पापा को ही देख लो यार, अभी तक उन्होंने मतलब पेटीएम से पेमेंट करना ना सीखा है, है ना। वो मोबाइल से मैसेज, फोन आज भी नंबर मोबाइल से नहीं निकालते, वो डायरी में देख के डायल करते हैं। तो ये डिजिटल लिटरेसी आज भी नहीं है, और पढ़े लिखे हैं लेकिन बस करना भी नहीं चाहते हैं। ये तो पढ़े लिखों की बात बता रहा हूँ, जो नहीं पढ़े लिखे हैं उनकी बात तो सोचो और भी अलग है, उनको अपने वही पुराने तौर तरीके क्या हैं दोस्तों पसंद है, वो ट्रांजिट करना ही नहीं चाहते। तो ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम है जो डिजिटल जो ये रुपी है इसके सामने आने वाली है। बहरहाल ये जो डिजिटल करेंसी है दोस्तों, ये इस साल से नहीं कि नेक्स्ट ईयर से लागू होगा, अगले वित्त वर्ष से आरबीआई इसको क्या करेगा, लेके आएगा। ये बात एक कहानी थी मेरी जो आपको समझ में आई। अगर ये बात समझ में आई तो टॉपिक में कुछ नहीं है, जो मैंने बताया सिर्फ और सिर्फ वही बातें आप इसके अंदर देखोगे। निर्मला Sitharaman ने बजट के अंदर में अनाउंस किया है। चलिए, तो ये टॉपिक हमने बताया, मैंने आपको कहानी बताई। अब मैं आपको बताता हूं सर ये मैं क्यों पढ़ा रहा हूं। देखो पहली बात तो क्या, सरकार का एक ये नया इनिशिएटिव है, so that's why it's comes under the GS paper two and three. Three के अंदर क्यों? बिकॉज इंडियन इकोनॉमी का पार्ट जीएस पेपर तीन में आता है, बैंकिंग, नॉन बैंकिंग, ठीक है, वो सारी चीजें हम वहीं पे करते हैं। So that's why we can say that कि it's part of GS paper two and GS paper three, government plan and policies और Indian economy development in the science and technology, यहां से ये आपका क्या है रिलेटेड रहेगा। तो basically we are going to do it from this perspective, UPSC में इस पर्सपेक्टिव से इसको कवर करूंगा, ठीक है। टॉपिक क्या है, कंटेक्स्ट क्या है, मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि निर्मला Sitharaman जी ने अभी अपना बजट जो है रखा है, तो बजट में उन्होंने अनाउंस किया है कि हम एक digital rupee, central bank digital currency जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं 2022-23 से, ठीक है, 2022-23 ऑनवर्ड, मतलब नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर जो अभी हमारा आएगा, ठीक है, यानी कि जो अप्रैल, एक अप्रैल से शुरू होगा अगला वित्त वर्ष, उससे हम ये स्टार्ट करेंगे, अभी से नहीं कर रहे हम, अभी तो वैसे भी इसके दो महीने बचे हैं, सो दो महीने से नहीं करेंगे। Good evening, good evening Vaishali, good evening, good evening, अरे यार इंडियन अनमोल, ऐसी ऐसी बात करोगे तो मैं रो दूंगा भाई, भगवान कसम। अरे मैं खुद बड़ा, मतलब आप ये यकीन मानिए, मैं मेरे दिमाग में ना आज भी पता क्या चलता रहता है, सच बता रहा हूँ मैं आपको भगवान कसम, कि जो 1 जनवरी से लेकर वो जो 30 जनवरी तक का, 31 जनवरी तक का जो Current Affairs छूटा है, मैं कैसे करूँ। मतलब मैं सोचता रहता हूँ कि हफ्ते का बना, माँ कसम सच बता रहा हूँ मैं, मेरे दिमाग में चलता रहा। मैं सुबह आज दूध लेने जा रहा था, ठीक है, ब्रेड लेने जा रहा, मैं यही सोच रहा था यार वो कैसे कराऊंगा, ठीक है। ऐसा मत करो यार, मतलब मुझे पता है आप लोग, मैं खुद बड़ा परेशान था, लेकिन एक चीज़ ऐसी थी यार, मतलब मेरे को ना यहाँ बैक में, यहाँ पे, ठीक है, ये रसोड़ी समझते हो ना, लाइपोमा, वो हो गया था बहुत बड़ा, ठीक है, तो वो यहाँ से फिर वो फैलने लग गया था अंदर, निकलवाना बहुत ज़रूरी था उसको, ठीक है, वो बहुत बढ़ रहा था दोस्तों, ठीक है, बहुत बढ़ रहा था। आप ये मान लो कि 1.6 केजी, ठीक है, कितनी बड़ी वो गांठ थी वो जो निकली है, 1.5 किलो के आसपास, और वो इतनी जल्दी फैल गई थी, तो वो बहुत खतरे की चीज़ थी यार, बहुत डर लगा उससे, तो वो निकलवाना मुझे बहुत ज़रूरी था। तो अदरवाइज, और वो तो ऑपरेशन भी थोड़ा बड़ा था, ठीक है, तो इस वजह से मैं थोड़ा सा दूर रहा, नहीं तो अरे यार आपसे दूर करने वाली कोई चीज़ है ही नहीं, समझ रहे हो। चलो बात करते हैं दोस्तों, तो फाइनेंशियल मिनिस्टर निर्मला Sitharaman ने क्या बोला है कि Digital Rupee जो है हमारी, वो एक डिजिटल बैंक की करेंसी है, ठीक है, हम लॉन्च करेंगे अगले वित्त वर्ष से, मतलब अप्रैल से इसको हम स्टार्ट करेंगे, आरबीआई इसको लॉन्च करेगा। अब ये है क्या प्यारे बच्चों, एक लीगल टेंडर है। लीगल टेंडर मैंने आपको बता दिया। लीगल टेंडर का मतलब क्या होता है दोस्तों? लीगल टेंडर का मतलब यह है कि अब आरबीआई इसको इशू करेगा तो कोई इसको लेने से मना नहीं कर सकता, ठीक है, ये लेना पड़ेगा। सीबीसी, सीबीडीसी जो है एक डिजिटल रूप में केंद्रीय बैंक द्वारा जारी किया गया कानूनी, कानूनी निविदा होगी। ये क्या होगा, एक, एक कानूनी निविदा, मतलब कोई इसको मना नहीं कर सकता। भाई डिजिटल करेंसी जब आ जाएगी और आरबीआई ने इसको बैक कर दिया, तो आप जब कोई भी पेमेंट करते हो तो पेमेंट सेटलमेंट के अंदर में आप अगर वो दोगे तो कोई मना नहीं कर सकता। जैसे एक बात बताता हूं, मान लो मैं एक आईफोन लेता हूं, मैं सवा लाख का आईफोन ले लूं और मैं एक एक रुपए के चिल्लर ले जाऊं या अठन्नी चवन्नी जो भी मिनिमम करेंसी है मैं ले जाऊं, और मैं कहूं कि भाई मुझे फ़ोन खरीदना है, मैं पेमेंट करना चाहता हूं, तो वो मना नहीं कर सकता, क्योंकि वो एक रुपया जो है वो भी लीगल टेंडर है, सरकार के द्वारा, आरबीआई के द्वारा बैक्ट किया हो। तो लीगल टेंडर का मतलब एक ऐसी करेंसी जिसको आप लेके जाओ तो कोई भी पेमेंट सेटल करने में आपको मना नहीं करेगा कि भाई मैं नहीं लूंगा। अगर वो मना करता तो आप बोलिए, ठीक है, पकड़ के कि लीगल टेंडर है भाई ये, तो मतलब ये लीगल टेंडर होगा, सरकार के द्वारा प्रतिभूतित होगा, आरबीआई के द्वारा ये बैक्ड होगा और कोई पेमेंट सेटलमेंट के लिए आप इसको इस्तेमाल कर पाओगे, ठीक है। हमारे पास हमारे जेब में जो नोट होते हैं ना, उनको हम बोलते हैं फियाट करेंसी। फियाट करेंसी का मतलब समझते हो क्या है? 100 रुपए का नोट है मेरी जेब में, 500 का है, 2000 का है। 2000 के नोट पे लिखा होता है, आरबीआई के गवर्नर का साइन होता है कि मैं धारक को 500 रुपए अदा करने का वचन देता हूं। इसका मतलब समझते हो क्या है? उस 500 रुपए का जो नोट है ना, अगर कल को मान लो आपका मन ना करे कि मैं एक कागज का टुकड़ा क्यों रखूं, आप लेके आरबीआई के पास जाओ, आरबीआई बराबर में उतने के रुपए का आपको सोना देगा, उतने अमाउंट का, ठीक है, जितने आपके पास क्या है दोस्तों पैसा। तो कहने का मतलब क्या होता है, सरकार जितने नोट रखती है, मार्केट में जितने नोट होते हैं उनके पीछे एक अलग से कमोडिटी होती है जिसके द्वारा उसको बैक किया जाता है। ऐसी करेंसी को हम बोलते हैं फियाट करेंसी, जिनके पीछे वास्तविकता में, जैसे ये तो नोट ही है, अब भाई 2000 का नोट है वो कागज का टुकड़ा ही तो है, ऐसा 2000 रुपए का क्या है उसमें, लेकिन वो कागज का नोट जो है ना उसके पीछे एक वैल्यू है जिसके बिहाफ पे उस 2000 के नोट, उस कागज के टुकड़े की वैल्यू है। आप मेरी बात समझ रहे हो भाई? मैं बोल दूं कल से ये 2000 रुपए का नोट है, है तो कपड़ा ही, इस कपड़े को लेके जाऊंगा तो इससे क्या कर लूंगा भाई, ना मेरी शर्ट बन सकती है, जेब पे भी नहीं लग सकता है, ठीक है, छोटा सा है, तो इसकी 2000 रुपए की वैल्यू कहां से होगी। लेकिन अगर ये 2000 रुपए में चल रहा है, इसका मतलब क्या है कि इसकी वैल्यू किसी और चीज से ड्राइव हो रही है, तो इसको हम बोलते हैं फियाट करेंसी। तो ये भी एक फियाट करेंसी की तरह काम करेगा, जैसे हमारे पास पेपर करेंसी होती है ना, उसी तरीके से काम करेगा। और आप इस करेंसी को बदल भी सकते हो, मतलब क्या कि इस डिजिटल करेंसी के बदले में आप हार्ड कैश करेंसी ले सकते हो, वो हो जाएगा, इंटरचेंजेबल है, ये बात यहां पर लिखी गई है। दूसरा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है दोस्तों, इसको अपकमिंग वित्त वर्ष से यानी कि फर्स्ट ऑफ अप्रैल, ठीक है, 2022 से स्टार्ट होगा, तब से इसको लॉन्च किया जाएगा। This follow the government plan to launch the CBDC that will be backed by the blockchain technology. याद रखना जितनी भी क्रिप्टो करेंसी है वो भी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से चलती है और ये भी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर ही आधारित होगा। मैंने आपको बताया था ये टेक्नोलॉजी, ऑल्दो हम बिटकॉइन को मना करते हैं, हमारी सरकार बिटकॉइन को सपोर्ट नहीं करती, हम बिटकॉइन के अगेंस्ट में हैं, लेकिन फिर भी अगर मैं आपको बताऊं ना तो बिटकॉइन जो है ना उसकी जो तक टेक्नोलॉजी है जिससे वो चलता है वो ब्लॉकचेन है, वो बहुत काम की टेक्नोलॉजी है दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी है। और इस बिटकॉइन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके दोस्तों हमने, हमारी सरकार जो है ये Digital Rupee सीडीबीसी जो है ये हम लेके आने वाले हैं, सीबीडीसी जो है हम लेके आने वाले हैं, ठीक है। तो ये भी किस पे रहेगा, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे। लेकिन बिटकॉइन में और अब अपना Digital Rupee में फर्क होगा, क्योंकि बिटकॉइन प्राइवेटली ओन्ड है, उसका कोई मालिक नहीं है, किसी सरकार के द्वारा उसको बैक नहीं किया गया, मालिक है बट वो प्राइवेट आदमी, आप जैसा मेरा जैसा आदमी है, ठीक है, तो वो सरकार उसको मान्यता नहीं देती। लेकिन अपना जो होगा ये आरबीआई के द्वारा बैक किया जाएगा, इसलिए लीगल टेंडर होगा, इसके पीछे फियाट करेंसी होगी, मतलब इस पैसे को देके आप हार्ड करेंसी ले सकते हैं। अगले वित्त वर्ष से इसको लॉन्च किया जाएगा। अब हम जब भारत की बात करते हैं तो जब से डिजिटल करेंसी जब हम बात कर रहे थे ना, बहुत आज से डिबेट थोड़ी ना चल रहा है। आप सोच के देखो क्रिप्टो करेंसी का डिबेट कब से चल रहा है, क्रिप्टो करेंसी पे हम कब से बात कर रहे हैं, आज से थोड़ी ना, बहुत पुराने टाइम से हम क्रिप्टो करेंसी पे डिस्कशन कर रहे हैं, हमारी बातें चल रही हैं, हम कह रहे हैं कि भाई क्रिप्टो करेंसी ये, क्रिप्टो करेंसी वो, हम कह रहे हैं कि भाई इसके कुछ फायदे भी हैं, है ना। तो फिर उसके बाद जब हमने सोचा कि चलो ठीक है हम अपने देश के अंदर में इसी प्रकार की एक डिजिटल करेंसी लॉन्च कर लेते हैं, और भाई ये भारत, अब हमने ऐसा क्यों किया पता है आपको? आपको मैं बताऊं, पहले जो है सरकार ने, आरबीआई ने बैन लगा दिया क्रिप्टो करेंसी पे, ठीक है, देश में। तो मामला चला गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये तो गलत बात है, ये तो आपके मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है। तो आरबीआई ऐसा नहीं कह सकता, क्योंकि बिटकॉइन भी एक कमोडिटी है और कमोडिटी में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। तो आरबीआई ने जो बैन लगाया था, सुप्रीम कोर्ट ने वो बैन हटा दिया। 2020 में आप देखोगे तो भारत में बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट को अलाउ कर दिया। उसके बाद देखो कितनी सारी ऐप है, यूट्यूब देखते हो ना, ठीक है, कितनी सारी ऐप क्या आता है, ठीक है, वो एक तो वही आता है, वो झट से बच्चा इधर से इधर, इधर से इधर करता है, ठीक है, है ना, मतलब ऐसी कितना आप देखने लग गए अचानक से 2020 के अंदर हमने 20 के बाद हमने 21 में कितना देखा है। तो अचानक से जो सर्ज आया है, अचानक से जो ग्रोथ हुई है, अब भारत सरकार ने भी सोचा कि यार अगर हम क्रिप्टो करेंसी को बैन करके रखते हैं तो देश के अंदर में एक ऐसा सेक्टर को इनोवेट होने से पहले ही हम दबा देंगे। फिनटेक जिसकी हम बात करते हैं, ये पूरा फिनटेक इसी पे आधारित होगा, उसको हम दबा देंगे, उसको वो दब जाएगा। तो सरकार ने सोचा कि ठीक है अलाउ करते हैं, और लॉन्ग टर्म में भारतीयों का इंटरेस्ट देखते हुए सरकार कह रही ठीक है जब इतना आप उत्साहित हैं तो हम खुद की करेंसी ले आते हैं, डिजिटल करेंसी। तो हमने Digital Rupee ले आए और निर्मला Sitharaman ने अनाउंस भी कर दिया और अगले इससे जो है वो आपका लॉन्च हो जाएगा, अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा। ये बात समझ में आ रही है? तो जब हमने डिजिटल करेंसी लॉन्च की, अब Digital Rupee की बात कर दी, तो इससे पहले हमने बहुत डिस्कशन किया, बहुत डिबेट किया कि क्या फायदे होंगे, ठीक है। तो ये कुछ फायदे हैं जो मैं आपको बताऊंगा। इन फायदों पे बहुत बातें हुई कि अच्छा ये होगा तो ये फायदे होंगे, वो फायदे मैं आपको बताता हूं। सबसे पहला फायदा क्या है दोस्तों, जो रेमिटेंस ट्रांसफर है। जैसे मैंने बताया आपका भाई है या आपके फादर है, किसी दूसरे देश में काम करते हैं, वो वहां पैसा कमाते हैं, वो पैसा आपके लिए घर पे भेजते हैं, इसको बोलते हैं हम रेमिटेंस। क्या बोलते हैं दोस्तों, इस शब्द को बोलते हैं, इस चीज को हम बोलते हैं रेमिटेंस, ठीक है, इसको हम बोलते हैं रेमिटेंस। वैसे बोल रहे हैं दोस्तों ये प्रेषण भुगतान। तो ये रेमिटेंस जो ट्रांसफर किया जाता है ना, इसमें आसानी हो जाएगी आगे चल के ना, इसमें बहुत ज्यादा क्या होगी दोस्तों, आसानी। नहीं तो क्या होता है देखो, अभी वो कन्वर्जन में इंटर बैंक, वो कई सारे बैंक, फिर उसमें फॉरेन एक्सचेंज का ट्रांसफर, आरबीआई, फिर बैंकों का, मतलब बहुत सारा झमेला पड़ता है। लेकिन ये होने के बाद में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है, पहली चीज। दूसरा क्या है, फिट फॉर पर्पज। मैंने आपको क्या बताया, सरकार बहुत सारी सोशल सिक्योरिटी स्कीम के तहत में आपको सब्सिडी देती है। जैसे गैस के लिए सब्सिडी दे दी, आपको पढ़ रहे हैं स्कॉलरशिप के लिए सब्सिडी मिल गई। अब मान के चलो स्कॉलरशिप तो आई है लैपटॉप के लिए और आप उसकी शराब पी जाए, या किसी लड़की को लैपटॉप खरीदने के लिए सरकार ने स्कॉलरशिप दी और वो लहंगा बनवा ले उसका, ठीक है, शादी के लिए, तो ये गलत चीज हो जाती है ना फिर। तो सरकार ऐसा इंश्योर करेगी कि जिसके लिए पैसा दिया गया है उसी के लिए वो यूज हो। तो डिजिटल करेंसी फिर इससे बड़ा फायदा होगा कि जो हमारा इंटेंडेड बेनिफिट है, जो टारगेट है हमारा, ठीक है, जिसके लिए हमारी पेमेंट होनी चाहिए, तो वो उससे टैग्ड हो जाएगा। तो फिर उस पैसे का जो आपके अकाउंट में आएगी ना, तो उससे आप फिर लहंगा नहीं खरीद सकती, आपको लैपटॉप ही लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये काम हो जाएगा एक तो, ठीक है, तो बड़ी अच्छी बात है। तो जो पर्पस के लिए हमारा पैसा इस्तेमाल होना चाहिए वही इस्तेमाल होगा, ठीक है। दूसरा, एक ऑफिशियल डिजिटल करेंसी जो है ना, इससे क्या होता है, भारत मैंने बताया बहुत कैश डोमिनेटेड इकोनॉमी है, हम कैश से बड़ा प्यार करते हैं। बैंक में पैसा रखा होता है ना, मेरे दादा कहते हैं, ये मेरे दा, दादाजी हैं पुराने ख्यालात के आदमी हैं यार, तो कहते हैं भाई कुछ नहीं है बैंक वैंक में, ये मोदी ने नोटबंदी कर दी थी, किसी दिन कह देगा कि जाओ बैंक में कोई पैसा <laughs> पैसा नहीं। मैं कहा बाबा दादाजी ऐसा थोड़ी ना होता है, पर वो मानते हैं ना, वो ऐसा आज भी पुराने लोग मानते हैं। पुराने लोग छोड़ो, मेरे ना मेरे मामा जी मानते हैं ऐसे, ठीक है, अभी यंग ही हैं बट फिर भी मानते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि हमारा हमें कैश में बड़ा भरोसा है, कैश हम हाथ में रखते हैं, कैश पे बड़ा भरोसा है हमें, ठीक है। तो इंडिया एक बहुत हैवीली कैश डोमिनेटेड इकोनॉमी है, और अगर डिजिटल करेंसी आ जाती है, और कैश यार ऐसे ही नहीं, नोट छपने में, नोट को पहुंचाने में बहुत कॉस्ट लगती है यार, बहुत पैसा खर्चा होता है नोट को बनाने में, छापने में, ट्रांसपोर्ट करने में। फिर नोट ऐसा तो है नहीं नया रहेगा, आपने भी देखा है फटा नोट आ जाए, आप जल्दी से उसको चलाने की सोचते हो कि जल्दी से करें और नया नोट आए, तो वो नोट फिर वियर एंड टीयर भी होता है। तो इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा लॉस होता है, सरकार को बहुत ज़्यादा इसके लिए खर्चा पड़ता है। तो जब डिजिटल करेंसी आ जाएगी तो इस खर्चे से आपको क्या मिलेगी दोस्तों, निजात मिल जाएगी, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, जो करेंसी मैनेजमेंट है उसमें बड़ी प्रॉब्लम होती है। जैसे मैंने बताया कि मान के चलो आपको अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना है, ठीक है, आप ऐप पे गए, आपने पेमेंट करनी है। अब आपके अलग-अलग बैंक हैं, अब मान लो अनअकैडमी का अकाउंट जो है वो मान लो एसबीआई में है, लेकिन आपका अकाउंट किसमें, आईसीआई में, आईसीआईसी में। आपने पेमेंट स्टार्ट की, आपने पेमेंट जब स्टार्ट की तो आपके बैंक से, यानी कि आईसीआईसी बैंक जब संपर्क किससे करेगा, अनअकैडमी वाले बैंक से, एसबीआई से, ठीक है, तो इनके बीच में ट्रांजैक्शन होगी। अब जब तक वो ट्रांजैक्शन फाइनल नहीं हो जाती तो आपको क्या दिखाते हैं, प्रोसेस चल रहा है अभी, है ना, क्या हो रहा है, प्रोसेस में चल रहा है। जब बैंक उसको फाइनल करते हैं, जब बैंकों के बीच में सेटलमेंट हो जाता है ना, तब अनअकैडमी को वो पैसे ट्रांसफर मैसेज आता है कि हाँ पैसे आ गए, और अनअकैडमी आपको क्या देता है, सब्सक्रिप्शन देता है, है ना, तभी तो होता है। लेकिन जब डिजिटल करेंसी होगी तो ये बैंक गए बीच से गायब हो गए, आरबीआई का पैसा भाई, आरबीआई ने लीगल टेंडर बनाया है, तो इसमें बैंकों की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपने पैसा भेजा अनअकैडमी को सीधा, अनअकैडमी एक्नॉलेज करेगा, फटाक दे सब्सक्रिप्शन, बीच में प्रोसेसिंग नहीं दिखाएगा कि बैंकों का प्रोसेसिंग हो रहा है अभी, ठीक है, वो चीज खत्म हो जाएगी। तो इससे जो करेंसी मैनेजमेंट है ना उसमें बड़ी दिक्कत, जो आपका प्रॉब्लम अभी आती है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। अगली बात करते हैं दोस्तों इंटरबैंक सेटलमेंट, ये वही चीज है, ठीक है। इंटरबैंक सेटलमेंट के बीच में इंडिया जो है वो आपका मैंने बताया currency to high currency to GDP ratio है। भारत जो है वो काफी उच्च मुद्रा से जीडीपी अनुपात जो है वो बहुत ज्यादा है। हम बहुत ज्यादा नगद का उपयोग करते हैं, बहुत ज्यादा कैश का उपयोग करते हैं, बट जब ये आ जाएगा ना तो वो कैश वाली समस्या खत्म हो जाएगी। आप बोलोगे सर वो तो अभी भी खत्म हो सकती है, अभी भी हम ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, बट ऑनलाइन पेमेंट में अभी भी बैंक का इन्वॉल्वमेंट होता है, बट ये जब आप रखोगे तो बैंक का इन्वॉल्वमेंट जो है वो नहीं रहेगा, ठीक है। दूसरा, it will also substantially reduce the cost of printing. Obvious सी बात है, जब नोट छपने कम हो जाएंगे, डिजिटल करेंसी का लोग इस्तेमाल करेंगे तो इससे भी फायदा होगा, ठीक है। तो ये भी एक बड़ा फायदा है दोस्तों, है ना। तो वो कागजी नोट की छपाई वपाई उसमें जो सामान लगता है वो अपना फायदा हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ठीक है सर, हमने डिजिटल रुपया बना दिया, लेकिन क्रिप्टो करेंसी भी थी पहले, बिटकॉइन वगैरह, तो इन दोनों में अंतर क्या हुआ? देखो पहला बड़ा अंतर तो क्या है प्यारे बच्चों, सबसे पहला बड़ा अंतर यह है कि ये जो digital rupee है ये भारत सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया है, आरबीआई के द्वारा स्टार्ट किया गया है। इसको कोई एक्सेप्ट करने से मना नहीं करेगा आपको, क्योंकि भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जो है, उसके द्वारा इसको प्रतिबोधित किया गया है। दूसरा, बिटकॉइन का क्या पता कौन मालिक है, वो सतोशी नाकामोरा पता नहीं आदमी है या कौन है, भगवान ही जाने उसका। तो बिटकॉइन के पीछे कोई आदमी कौन है नहीं पता, लेकिन इसके पीछे भारत सरकार है, सबको पता है, ठीक है। सबसे पहला तो यही जो है फर्क है। दूसरा यहाँ पे क्या बोला है, जब हमने इसको स्टार्ट किया तो गोल क्या था हमारा, गोल यही था कि जो बिटकॉइन था भाई उस पर हमें दस तरीके के शक थे कि पता नहीं क्या होगा, ठीक है, कौन है इसके पीछे, रेगुलेटेड नहीं है, मार्केट रिस्क है, फलाना ढिमकाना, ठीक है, बहुत सारी कन्वीनियंस है, सिक्योरिटी रिस्क है, ठीक है, वो बहुत सारी चीजें थी, लेकिन हमने उनको खत्म कर दिया। अब आप जब आप देखो इन्वेस्ट तो करेगा आदमी को, टेस्ट क्या है ना कि आदमी की लत होती है, अब उसको चाहिए डिजिटल करेंसी, क्रिप्टो करेंसी, वो इन्वेस्ट करेगा उसमें। तो सरकार ने उसको बस एक ऑप्शन दे दिया है भाई, ठीक है, हमारे बैंकिंग, ट्रेडिशनल बैंकिंग सिस्टम ने उसको एक ऑप्शनल सेफ कन्वीनियंट ऑप्शन दे दिया है कि भाई करना ही है तो इसमें कर ले। समझ में आ रही बात? कईयों को ऐसे ही मतलब बिना मतलब कि वो हो जाती है, बस करना ये चीज चाहिए तो चाहिए, तो अब ठीक है बिटकॉइन छोड़ो ये रख लो, ठीक है। तो एक तो ये बात है। दूसरी बात क्या है दोस्तों, इससे आरबीआई ने भी बहुत सारे ओकेशंस पे कहा था कि बिटकॉइन जो है वो ठीक नहीं है, इससे बहुत सारी दिक्कतें हैं, इससे टेरर फाइनेंसिंग होती है, लोग आतंकवाद को फाइनेंस कर सकते हैं, इससे टैक्स इवेजन होता है, इससे क्या होता है दोस्तों बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। तो उन दिक्कतों किस किस से होती थी, जैसे बिटकॉइन हो गया, ईथर हो गया, लिथीरियम हो गया, वो मैंने बताया था ना सारी। अब ये प्राइवेट बेस थी, ये तो प्राइवेट थी, लेकिन अब जब भारत सरकार की करेंसी है digital currency rupee, digital rupee, अब इसमें ये दिक्कत नहीं आएगी, इसमें टैक्स इवेजन वगैरह वगैरह ये प्रॉब्लम जो है इनका समाधान हो जाएगा। तो ये एक सेफ सॉल्यूशन हो गया आपके पास, हमारे पास और सभी भारतीय जनता के पास। तो ये अब दिक्कत नहीं है, अब इन चिंताओं से आप क्या रह सकते हो, मुक्त रह सकते हो। आगे बढ़े। लेकिन मैंने बताया दोस्तों किसी भी टेक्नोलॉजी का एक, Priyanka Singh good evening, good evening, late नहीं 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 कोई बात नहीं प्रियंका, कोई बात नहीं। अभी तो मैं बता रहा हूँ आधे सारे अपने स्टूडेंट को यही नहीं पता मैं क्लास कर, <laughs> करने लग गया हूँ, तो उनको एक डेढ़ हफ्ते उनको पता पता कब कैसे पता चलेगा, जब आप वीडियो लाइक करेंगे। जब आप लाइक करेंगे वीडियो को तो ये वीडियो जितनी लाइक्स होते हैं वो वीडियो उतनी ही ज़्यादा लोगों तक जा पाती हैं, ठीक है। जब आप वीडियो लाइक करेंगे ना तो जितने भी चैनल के सब्सक्रिप्शन सब्सक्राइबर हैं उनके पास वो वीडियो का नोटिफिकेशन जाता है। इसीलिए बोला जाता है कि आप लाइक कर दिया करो वीडियो को, ठीक है, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपने आप पहुंच सके। मैं ये तो कहूँगा नहीं कि पांच आदमियों को जाके दिखा गया वीडियो, तो एक बार लाइक कर दिया करो यार प्लीज़, ठीक है। अच्छा प्रॉब्लम भी है भैया, भाई अब ऑब्वियस सी बात है कोई चीज़ आती है तो उसके चैलेंजेस भी होते हैं ना। तो इसका पहला चैलेंजेस क्या है सबसे बड़ा, साइबर सिक्योरिटी। भाई टेक्नोलॉजी है तो कल को हैक हो गया तो मामला खराब हो जाएगा, अकाउंट हैक हो गया तो आपके सारे पैसे गए।
चाइना ने हैक कर लिया, पता चला भारत की सारी डिजिटल करेंसी उड़ा दी, है ना। तो साइबर सिक्योरिटी ऑब्वियस सी बात है, प्रॉब्लम है। दूसरा यार एक बात बताओ, इसमें भी प्रॉब्लम आ सकती है, इसको भी, ये भी नया कॉन्सेप्ट है, तो हम इसको कैसे रेगुलेट करेंगे, ठीक है। हम इससे इन्वेस्टमेंट हो रहा है, हमने उससे प्रॉब्लम थी कि यार उसका पता नहीं चलता, कभी उससे टेरर में पैसा जा रहा हो, आतंकवाद में, लेकिन इससे भी पता लगाने के लिए आपको कोई सिस्टम बनाना पड़ेगा ना, वो सिस्टम अभी तक है नहीं, तो इसमें भी दिक्कत आएगी कि इसको आप कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हो, कहाँ से कहाँ पैसा जा रहा है, क्या इससे क्या परचेज हुआ है, कितना इससे टैक्स इंडिविजुअल ने इस पे टैक्स पे किया है कि नहीं किया। तो अभी ये सिस्टम नया है, तो अभी ये सारी चीजें आप इसमें भी ट्रैक नहीं कर सकते, तो प्रॉब्लम यहाँ पे भी आएगी हमें। मेरी बात समझिए, सिस्टम नया है तो माना हमने भाई बिटकॉइन में तो तुम ट्रेस कर ही नहीं सकते, पता लगा ही नहीं सकते, लेकिन हाँ इसमें भी अभी सिस्टम नया है तो यहां पर भी बहुत सारे चुनौतियां हमें आएंगी। तीसरी बात, it also pose a threat to privacy in the absence of legal framework. देखो भारत के अंदर में डेटा प्रोटेक्शन बिल अभी भी नहीं है, पार्लियामेंट में स्टिल इट्स पेंडिंग, डेटा का बिल अभी भी नहीं है, तो भारत में लीगल फ्रेमवर्क अभी भी नहीं। यूरोपियन कंट्रियों में उन्होंने डेटा प्रोटेक्शन बिल बना रखा है। भारत सरकार के अंदर ने पुट्टा स्वामी केस जो हुआ था 2017 में, उसमें हमने राइट टू प्राइवेसी को एक फंडामेंटल राइट बना दिया आर्टिकल 21 के अंदर, बट फिर भी अभी भारत में डेटा प्राइवेसी के ऊपर कोई कानून नहीं है, पार्लियामेंट में अभी भी पेंडिंग पड़ा है वो। तो जब तक वो कानून ना आ जाता भाई, तो ये क्या करेगा, कुछ इंफॉर्मेशन गैदर करेगा। अब खतरा यह है कि क्या पता सरकार कुछ ज्यादा इंफॉर्मेशन गैदर कर ले आपकी और आपकी प्राइवेसी को खतरा पड़ जाए, ये भी एक चिंता का विषय है दोस्तों, ठीक है। लैक ऑफ डिजिटल लिटरेसी, मैंने आपको बताया, पढ़े लिखे नहीं है लोग यार यहाँ पे, बताओ अभी उनको अभी मोबाइल चलाना ना आता ढंग से, वो कहाँ से अब ये पेमेंट में मान लो डिजिटल करेंसी रखी उन्होंने, फोन मिलवाने के लिए दूसरों को फोन देते हैं कि ले बेटा नंबर मिलाइयो, और उस बेटा ने क्या किया, अरे अच्छा डिजिटल करेंसी लेकर बैठा, भटाक देसी ने ट्रांसफर मार लिया। तो, तो ये चीजें सोचनी पड़ेगी हमें, तो ये चैलेंजेस हैं। प्यारे बच्चों देखो अभी इस टॉपिक में कुछ बचा नहीं है। मैंने डिजिटल करेंसी क्या होती है बता दी, मैंने उसमें फायदे क्या क्या हो सकते हैं बता दी, मैंने उसके नुकसान क्या होते हैं बता दिए। अब ना ये टॉपिक आपका तैयार हो गया है, ठीक है, ये टॉपिक तैयार हो गया है और इसके ऊपर पता नहीं कितनी बार आगे बात होगी, लेकिन अब आपको डरना नहीं है और सहमना नहीं है। इस टॉपिक को मैंने पढ़ा दिया है, समझ में ना आए तो एक बार दोबारा देख लियो, ठीक है, लेकिन हाँ इस टॉपिक से बाहर कुछ नहीं है, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूं आपको समझ में आ गया होगा। आ गया भाई समझ में? एक बार आ गया समझ में, ओके की रिपोर्ट करो, वीडियो को लाइक कर दो और एक बार शेयर कर दो जल्दी से। आ गया तो मैं आगे बढ़ता हूं, ठीक है। अब सुनो बच्चों, ये तो हमने पढ़ लिया। अब देखो हम यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं भाई, अब यूपीएससी का जो खेल है वो थोड़ा सा बड़ा है भाई, तो हमें उसके हिसाब से पढ़ना पड़ेगा। तो याद रखो ये टॉपिक तो मैंने पढ़ाया, अब आसपास की चीजें क्या है। एक ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बहुत बार हम डिस्कस करते हैं, यूपीएससी भी पूछ चुका है, आगे भी पूछ सकता है। तो मैं आपसे कहूंगा कि एक बार इस टेक्नोलॉजी के बारे में थोड़ा पढ़ लेना है यार, इसके क्या पॉसिबल यूज है, इसकी एडवांटेज क्या है, ठीक है ना।
वो थोड़ा हमें पढ़ना पड़ेगा। अभी थोड़े दिन पहले आपको पता है वो एक प्रधानमंत्री पुरुष, प्राइम मिनिस्टर का कुछ पुरस्कार दिया गया था, बाल पुरस्कार, पीएम बाल पुरस्कार कुछ ऐसा था, पच्चीस, चौबीस या पच्चीस तारीख की बात है जनवरी। मैं करंट अफेयर बना रहा था बट मैं वो क्लास ले नहीं पाया था, वो पढ़ी पड़ी है मेरे पास, कहोगे तो मैं पीपीटी दे दूंगा या मैं तुम्हें पढ़ा, मैं वो मतलब एक सेशन बीच में ना कभी भी बना के डाल दूंगा, आप देख लेना। तो वो जो सर्टिफिकेट दी जा रही है वो भी पता है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के माध्यम से दी जाती है। तो ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बहुत तगड़ी है, बहुत बढ़िया है, डिसेंट्रलाइज लेजर है ये, अच्छा है, रिकॉर्ड रखने का एक बहुत बढ़िया तरीका है। तो ये तभी समझ आएगा जब पहली बात तो है कि इस टेक्नोलॉजी को आप पढ़ोगे ध्यान से। अभिषेक सर ने भी इस पर एक सेशन किया हुआ है, बहुत बढ़िया, ठीक है, और वो साइंस के थोड़े विशेष विशेषज्ञ हैं, उनसे मैं निवेदन करूंगा कि आपको एक बार इस पर प्रकाश डालें वो, ठीक है। दूसरा क्या है इसके एडवांटेज और इसके यूज क्या है, और क्रिप्टो करेंसी क्या होती है, व्हाट इज क्रिप्टो करेंसी, ये क्या होती है, ये बातें आपको पढ़नी पड़ेंगी, ये बातें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, ठीक है भाई, ओके, ठीक है। हिमांशु अभी अभी जस्ट आया हूं दोस्त, कल से आया हूं मैं, सब कर दूंगा, दो मिनट थोड़े दिन दे दे मेरे को यार, सब कर दूंगा। मुझे पता है मैं आदमी हो गया हूं एक, और मेरे से आप लोगों की अलग अलग चाहते हो गई है, है ना। कोई कुछ चाहता है, कोई कहता है सर मेरे घर में आप खाना बना दो, कोई कहता है सर मेरे कुत्ते को घुमा के ले आओ थोड़ी देर, कोई कहता है सर जी हमारी शादी है इधर, ठीक है, टेंट गाड़ दो। तुम्हारी अलग अलग ख्वाहिश है, मैं सारी सबकी कहाँ से पूरी कर दूंगा, थोड़े दिन रुक जाओ, कर दूंगा मैं, ठीक है, सब कर दूंगा। एक दो दिन मुझे सेट करने में लगेगा। अभी तो एक बात बताऊं, मेरा ना अभी जबड़ा दुखने लग गया, ये हिस्सा दुखने लग गया है, ठीक है, बोल रहा हूँ ना, बहुत घर जब मैं बीमार था मैं चुपचाप आराम से लेटा रहता था, बहुत ज़्यादा सीरियल देखे मैंने, गेम ऑफ थ्रोन में तीन बार देख चुका हूँ, एक बार पहले आया तब देखा, फिर एक बार पिछले पिछले से पिछले लॉकडाउन में देखा, एक बार इस बार देख मारा मैंने, तीन बार देख दिया है। चुपचाप पड़ा रहता, देखता रहता था, लेकिन आज बोल रहा हूँ दर्द हो रहा है, ठीक है, तो अभी एक दो दिन में तो इसी चीज को सेट करने में टाइम लगेगा मुझे। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रीलिम्स में क्या पूछा सकता है? देखो पहली बात तो प्रीलिम्स में आपसे ये सवाल बनता है, क्योंकि अभी आ गया है तो digital rupee का सवाल बन जाएगा आपसे, ठीक है। पांच जून को आपका क्या है, पेपर है, तो हो सकता है आपसे, क्योंकि ये एक अप्रैल से शुरू होगा तो तब फिर एक बार न्यूज में आएगा, तो दो तीन बार अगर समाचार में रहती चीज आ जाती है। अब एडवांटेज क्या है क्रिप्टो करेंसी के इस्तेमाल करने के, पता होने चाहिए, ठीक है, एडवांटेज भी पता होने चाहिए ना भाई। क्रिप्टो करेंसी बुरी तो है, हमें पढ़ ली हमने, पचास कमियां हैं, लेकिन कुछ अच्छाइयां भी हैं, तभी तो लिथियम बीथियम इतनी सारी आ रही हैं। अच्छा, पॉसिबल एडवांटेज और चैलेंजेस क्या हैं, एंड ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है, और countries having issued crypto currency, मतलब कितने ऐसे देश हैं जिन्होंने क्रिप्टो करेंसी को ऑलरेडी इशू किया हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है ना, ये आपको पढ़नी है और आपको बतानी है मुझे। So this is all about the prelim specific.
अब आगे पढ़ते हैं, हिंदी में है, हिंदी वाले छात्रों के लिए और छात्राओं के लिए कि आरबीआई द्वारा डिजिटल रुपया ये क्या है, क्रिप्टो के लाभ, संभावित लाभ और चुनौतियां, इसकी चुनौतियां भी देखनी है, ब्लॉकचेन तकनीक के बारे में, और क्रिप्टो करेंसी जारी करने वाले देश कौन से हैं, कितने देशों ने इसको जारी कर दिया है, है ना, ये आपको देखना है। अच्छा, यूपीएससी का सवाल यार, ये स्टार्टिंग में पूछना था मुझे, बट ये पीछे हो जाता है, मेरे को ध्यान भी नहीं रहा। पहले यूपीएससी का क्वेश्चन देखो आप, ठीक है। ये टॉपिक पढ़ा मैंने, इससे संबंधित एक सवाल है, चलो देखो और मुझे बताओ इसका जवाब क्या होगा। Consider the following statement with respect to the digital rupee, a central bank digital currency. कह रहा है कि भैया अभी जो digital rupee हमने लॉन्च किया है, एक सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी हमने लॉन्च की है, इसके बारे में पढ़ो और बताओ कौन सी बात स्टेटमेंट सही है। पहली स्टेटमेंट दे रहा है कि जो ये सीबीडीसी है एक लीगल टेंडर है। लीगल टेंडर मतलब कोई मना नहीं कर सकता, जो सेंट्रल बैंक यानी कि आरबीआई के द्वारा इशू किया जाएगा from the next financial year, अगले वित्त वर्ष से। It will be a fiat currency backed by the blockchain technology. It will be a fiat currency backed by the blockchain technology. और तीसरा क्या है, it can be interchanged with the physical currency. कह रहा है इसको आप किसी भी फिजिकल करेंसी के साथ में इंटरचेंज कर सकते हैं। स्टेटमेंट बताइए इसमें कौन कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है, बताइए। सी, गुड गुड, ए नहीं है दोस्तों, सी होंगे, मतलब यहां थोड़ी सी गड़बड़ है। इट विल बी लाइक होगा, ठीक है, it will be like a fiat currency, ठीक है, अगर वो लाइक छूट गया इसमें तो तीनों स्टेटमेंट सही होगी, ठीक है, C is the correct statement, तीनों स्टेटमेंट सही है बच्चों, ठीक है ना, एकदम बढ़िया, एकदम आदि बहुत बढ़िया यार, एकदम फिट हूं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अभी पट्टी वट्टी है अभी बंधी हुई है, ठीक है, पीछे कमर में, बाकी स्टिचेस कट गए हैं, टाँके वाँके हट गए हैं, सब बढ़िया एकदम। क्या हो गया था वो भी बता देता हूँ। मेरे यहाँ बैक में, यहाँ पे, यहाँ पे जैसे जहां से हाथ जुड़े होते हैं ना, यहाँ पे, यहाँ पे लाइपोमा था, रसोड़ी थी, रसोड़ी समझते हो ना, गांठ थी, और वो अंदर की तरफ फैल रही थी बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसे बाहर नहीं आ रही थी, वो अंदर की अंदर फैल रही थी, उसको निकलवाया है यार, वो बहुत बड़ी हो गई थी। अब वो बाहर से थी तो दिखती तो थी नहीं। अब मैं एक पुराना फोटो दिखाऊंगा, बहुत पुराना, शायद फेसबुक पे मिले आपको, ठीक है, उस फोटो में दिखती है वो, ऐसे बैक पे मेरे अलग से दिखती है, तो वो दिक्कत कर रही थी, जैसे रात में सोता दर्द होता और अंदर फैल रही थी वो, तो उसको निकलवा दिया है, डेढ़ किलो की निकली है वो गांठ, तो वो था। अभी सही हूँ, अभी बढ़िया है, कटाके वाके कट गए हैं, लेकिन हाँ एक महीना और लगेगा प्रॉपर रूप से ठीक होने में। तो वैसे सब सही है, ओके की रिपोर्ट है। डॉक्टर तो मना ही कर रहे थे, वो कहते दो महीने रेस्ट, तीन महीने रेस्ट मारना। मैं भाई तीन तीन महीने नहीं है मेरे पास, ठीक है। चलिए, सो इसमें तीनों स्टेटमेंट क्या है अपनी सही है। चलिए आगे बढ़े।
ओके, चलिए now let's move to the third next point. तो all these statements are correct. Hindi वाले छात्र वो भी देख लेंगे, पीपीटी अब इसकी पीडीएफ में अभी दे दूंगा आपको, पीडीएफ मिल जाएगी थोड़ी देर के अंदर में अपने टेलीग्राम चैनल पे जाके वहां से आप, आप वो कर लेना, ठीक है, डाउनलोड कर लेना और अच्छे से करो यार तैयारी। यूपीएससी का फॉर्म निकला है, सब पेपर सब फॉर्म देंगे, सब फॉर्म भरेंगे, ठीक है। एक जून को हम टेस्ट करेंगे आपके साथ, एक जून को मैं टेस्ट लूंगा आपका, तीन जून को मेरा जन्मदिन भी होता है, एक जून को हम टेस्ट लेंगे आपका, ठीक है। एक जून को उस टेस्ट से मैं आपको बता दूंगा कौन बच्चे जो है पेपर देंगे, ठीक है। जिस जिन बच्चों का उन टेस्ट में अच्छे नंबर आए वो एग्जाम दे देना। आपको, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है कि मेरी तैयारी नहीं हुई है। और कई बच्चे सोच रहे हैं मैं तैयारी में बहुत पीछे हूं, आप शुरू करो यार, ये बकवास की बात मत करो, बहुत टाइम है, फरवरी मार्च अप्रैल मई, ठीक है, इतने महीने में तो सब एक्सपीरियंस बंदे हैं। पंकज सर बहुत एक्सपीरियंस है, ठीक है, रॉ के एजेंट रहे हैं, वो सारी चीज सिखा देंगे तुम्हें, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है, तो सब चीज हो जाएगी। अब मेंस का सवाल देखो, बढ़िया सवाल लिखा है मैंने, बहुत अच्छा सवाल बनाया है, बेहतरीन सवाल बनाया है, एकदम Current Affairs के हिसाब से। पढ़ो, तुम्हें पढ़ के ही मजा आ जाएगा, तुम्हें पढ़ के ही फीलिंग आएगी यार यूपीएससी टाइप का क्वेश्चन है। जीएस पेपर तीन का सवाल है, मस्त सवाल है, पढ़ो। इस बार जो आपका मेंस का एग्जाम आया है, उस मेंस मैं तो था नहीं एनालाइज कराने के लिए, अपने जो Current Affairs में हमने क्वेश्चन किए थे उनसे मिलते जुलते आपने देखे कितने क्वेश्चन है, कितने क्वेश्चन है। मतलब मैंने अभी से स्टार्ट किया था, चालीस से पैंतालीस परसेंट जो अपने हमने क्वेश्चन किए थे उनके आसपास से ही मतलब सवाल आया है। और ये चीजें जो है हमने बहुत लेट स्टार्ट की थी, मतलब ये अगस्त ये सितंबर से हमने शुरू किया था इस प्रकार से पढ़ना। सोचो इतने टाइम पे अपने पास इतने क्वेश्चन बन गए थे, और इस बार मैं अभी से पढ़ूंगा तो इस बार दो हज़ार बाईस का जो मेंस होगा ना, उस तब तक मुट्ठी में होगा सब कुछ, आराम से सत्तर से अस्सी परसेंट अपना इधर से आएगा, टेंशन मत लो, ठीक है। बस तुम पढ़ाई करो और इसका क्वेश्चन भी मैं लिखवा, आंसर भी मैं लिखवाऊंगा, बट तुम लिखना प्रयास करना, नहीं होता तो मैं कराऊंगा। क्या कह रहा कि RBI has on several occasion flagged concern of the money laundering, terror financing, tax evasion related to the crypto currency. समय समय पे आरबीआई ने बहुत बार कई मौकों पे money laundering, terror financing, crypto currency से संबंधित टैक्स की चोरी, ऐसी चिंताएं जो है उनको व्यक्त किया है, हरी झंडी दिखाई, बोला है कि हाँ ऐसी चीजें आ रही हैं। How do you think the digital rupee announced in the budget will help the economy to mitigate the problem? ये जो प्रॉब्लम है हमारी इकोनॉमी में, जो आरबीआई बार बार कह रहा है कि बहुत दिक्कतें हैं, आपको क्या लगता है एक क्रिप्टो करेंसी ऐसी चीज थी जिससे आरबीआई डरा हुआ था, बार बार बता रहा था कि ये प्रॉब्लम, अब उसी क्रिप्टो कर, उसी प्रकार की डिजिटल करेंसी से क्या आपको लगता है भारत की अर्थव्यवस्था का भला हो जाएगा? इसी बात के ऊपर आपको चर्चा करनी, इसी बात के ऊपर आपको इस पर डिस्कस करना है, ठीक है। आपको इसमें दो सौ पचास वर्ड्स के अंदर में एक अच्छा सवाल मुझे देना है, ठीक है। मैंने जो पढ़ाया ना उसी में से आएगा, इसमें मैंने कुछ नहीं पूछा आपसे। मैंने ये पूछा है कि क्रिप्टो करेंसी की प्रॉब्लम क्या थी वो भी बता दिया मैंने आपको। इंडिया में क्रिप्टो करेंसी, ये जो Digital Rupee आया इसके फायदे क्या क्या हो सकते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया, और चिंताएं क्या हैं वो भी बता दिया। तो अपन ने जो पढ़ा है ना, आप जैसे कई लोग इसको क्रिटिसाइज करते हैं, जैसे नया बच्चा है कोई, टीचर ही बोल देगा, पता क्या कह देगा, अरे अभी तुम्हें आता ही कहाँ है पढ़ना, अरे ये इसके लिए भाई अभी टॉपिक पढ़ाया उसी में से लिख दोगे, और ऐसे तो तुम पढ़ाओगे कब, syllabus तुम्हारा कभी जिंदगी में पूरा नहीं होगा। मैं गलत कह रहा हूं तो बताओ, syllabus कभी जिंदगी में पूरा होगा तुम्हारा? कभी नहीं होगा। ऐसा आज तक मैंने कोई प्राणी देखा नहीं धरती पे जिसने UPSC का syllabus पूरा कर लिया, इतना बड़ा है ये। तो कब तुम उसको पूरा करोगे और कब तुम UPSC के आंसर लिखने शुरू करोगे? लिखना एक कला है, एक आर्ट है। वो आर्ट आपको, मैं मानता हूं syllabus पढ़ना जरूरी है, लेकिन एक आर्ट, ये टॉपिक पढ़ा, ये क्वेश्चन कर सकते हो, बस बात खत्म, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं जानता। इस टॉपिक से इस सवाल को कर सकते हो, और मैंने सवाल इस टॉपिक से ही दिया है, मैंने कोई और अलग से इसमें हिस्ट्री थोड़ी ना कि कहीं पे मैंने national Indian, Indian national Congress का इसमें कुछ आएगा, नरम दल गरम दल की बात, नॉर्मल बात है यार, आराम से कर सकते हो, ठीक है। ओके रिपोर्ट करो, हर हर महादेव हर हर महादेव, ओके रिपोर्ट करो जल्दी सारे। भाई वाह मजा आ गया यार, क्यों इतने दिन मैं घर बैठा था। जल्दी से लाइक करो वीडियो को, अरे लाइक नहीं हो रहा यार, 700 पहुंचा दो जल्दी से। पॉपुलेशन जो मैं सब करा दूंगा, मैं थोड़े दिन वेट कर, थोड़े दिन वेट, सब करा दूंगा, ठीक है। पॉपुलेशन ज्योग्राफी ऐसे भारी भरकम नाम जो सुनते हो ना तुम, ये सब आपका एनसीईआरटी से खत्म हो जाएंगे। बाकी ये जो चीज है पॉपुलेशन ज्योग्राफी, ये सब मेंस की बातें हैं। हम मेंस तब कर पाएंगे ना जब प्रीलिम्स पढ़ पाएंगे हम, ठीक है। इस बात पे ध्यान दिया करो, सब मेंस की बात है, वो भी ऑप्शनल की। पॉपुलेशन ज्योग्राफी कहीं से, पॉपुलेशन ज्योग्राफी में क्या आता है पता है आपको? बताऊंगा, वो भी कॉन्सेप्ट कभी बताऊंगा मैं, ठीक है। तो उतना आप डरो मत उन चीजों से, सब हो जाएगा, ठीक है। चलो भाई चलो। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है 6 महीने, 1 साल, 2 साल, 3 साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, 1 साल, 2 साल और 3 साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित 10। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the 10% off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू गाइस।